मद्यप्रदेश के खंडवा जीले के खालवा थाना शीत्र में दो पक्षों में विवाद हो गया था जहां नाबालिक दलीत लड़की के साथ मारपीट की गई थी वहीं इसका विडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है वाइरल विडियो के साथ एक संदेश भी दिया जा रहा है वहीं मामला मीडिया में आने के बाद तूल पकड़ने लगा है ऐसे में प्रशाशन ने भी राश पत्रत अधिकारी से जाँच कराने के आदेश जारी कर दिये हैं देखे क्या है पुरा मामला इस संदेश में कहा जा रहा है कि खंडवा के गाउं भगवा पाना खालवा में जर्माश्टमी पर मटकी फोड कारिक्रम में एक दलीत बीटी के पंडाल से निकलने पर जातिवादी 10-15 लोग ने मारपीट कर गंभीर रूप से घायल कर दिया इस वाइरल वीडियो को लेकर जब खालवा थाने से जानकारी ली गई तो पता चला कि 19 अगस्त को जनमाश्टमी की रात गाउं की भीलट बाबा मंदिर के पास मटकी फोड कारिक्रम चल रहा था उस दोरान एक युवक को नाचने से मना करने पर विवाद हो गया ग्रामिणों के मताबिक आरूपी लखन शिराब के नशे में था इसलिए उसे वहाँ नाचने से मना किया गया इसलिए इस बात पर लखन और अन्य पक्ष के बीच विवाद हो गया इसे बीच लखन के परिवार वाले और उसकी 15 वर्ष ये बीटी भी वहां आ गए इस विवाद में उसकी बीटी के साथ दूसरे पक्ष के लोगों ने मारपीट कर दी खालवा पुलिस ने दोनों ही पक्षों के खिलाफ मामला दर्श कर लिया है रहा है तो नहींच जात किए क्यों जा रही है इधर से उमून मारने लगे मैंने इतना ही बोला उनको तूम ऐसा कि बोल रहा हो मुझे सबने मारा मिलके सपक्ष सी उने कि इस फार नहीं सार तांच अब्हात्यल पंतकर मिलकिं कमल पर उनकी नाम मुझे अभी याद नहीं है आप पढ़ाई करते हों? नहीं पाचली तक पढ़ाई की थी छोड़ती से इसके पहले भी कहीं इस तरह की लड़ाई हुए थी आपकों बीच हों? नहीं जाती सुज़क करके जो हापिट की हो आपकों बीच करेंगे जोड़ाई कारें वही अब मामला मीडिया में आने के बाद तूल पकड़ने लगा है ऐसे में प्रशाशन ने भी राज पतرت अधिकारी से जाच कराने की आदिष जारी कर दिया है खंडवा पुलिस अधिक्षक विवेक सिंग ने बताया कि 19 अगस्त को भगवा में दो पक्षों के बीच विवाद हो गया था दोनों ही पक्षों की और से FIR दर्श की गई है एक पक्ष की और से STST Act के तहत मामला दर्श किया गया है वहीं दूसरे पक्ष की और से IPC की सामान धाराओं में मामला दर्श किया गया है उन्होंने कहा कि इस मामले में एक पक्षनी जाती संबंधी गंभीर आरोप लगा हैं इसलिए इस पूरे मामले की अब राज पत्रित अधिकारी से जाँच कराएंगे जाँच कराने के बाद रिपूर्ट में आए तथ्यों के अनुसार कारिवाही की चाएगी